चैनल में आपका स्वागत है, आज मैं आपको पताने जारी हूँ कि कोरियंडर पाउंडर कैसे बनाना है, यह मैंने कोरियंडर लिया है, साबूत है देखें, यह मैंने अभी धूप में सुका लिया है, यह दस बजे का टाइम है, हमारे घर में धूप आती है, पीसने से पहले इसे हम सुकाना है और साफ करना इसमें कोई कंकड मिट्टी नहीं होनी चाहिए, बिलकुल साफ होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें, यह मैंने अच्छे से चेक कर लिया है, अब हम इसको मिट्सा में डाल करके पीस लेंगे, कर कि लेंगे, अब हम आफ ऴ। इसको मिट्साortic कर दो कि लेंगे,कम इस करना कर दो यहीं होना, कर दो आफें।, जो आफें, थिय акку convincing boy ligas अफे, इस बात कर अफेंे हंईया इसमें होना गंगे, इस थula आफेंगा, ऊफेंगा, नहीं होना है, आफें dealing a पीस अबाएंगों हैंता यह मैंने इसको पीस लिया है और यह थोड़ा सा पाउडर एतना दल-दला होना चाहिए थोड़ा सा मोटा बिलकुल बारीक नहीं करना है इसमें बहुत अच्छी खुश्बु आती है घर के बने पाउडर में बजार में पता नहीं क्या क्या मुलाते हैं खुश्बु भी ने इसलिए सबजें हमारी टेस्ट लेस्ट बनती है घर में मैं मसाले बनाती हूँ तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है और इसको इस तरीके से टिब्बे में स्टोर करके रख लीजिए यह जब खता मोझा है फिर दुबारा कर लेते हैं इसी प्रोसेस को फ्रेंट्स मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना तो विरकुल भी न भूले थैंक्स फॉर वाचिंग